हेलो फ्रेंट्स एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल क्रेजी ग्यान पर तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ Realme C2 डिवाइस की Android 10 अपडेट को लेकर है तो फ्रेंट्स इसी अपडेट को लेकर मैंने वन विक पहले एक वीडियो प्लोड की थी अपने चैनल पर और उस पे मैंने बताया था कि आप सभी Realme C2 यूजर्स को जो है Android 10 की अपडेट अपने डिवाइस में देखने को मिलेगी तो फ्रेंट्स उस वीडियो में आप सभी का जो काफी अच्छा रिस्पोंस रहा था और वहाँ पे उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपको न्यू वीडियो जो है 24 या 25 दिसंबर को देखने को मिलेगी लेकिन फ्रेंट्स कुछ रिजन स्टेजिन के वज़े से जो हमें काफी विजी रहा तो इसलिए फ्रेंट्स यह जो वीडियो यह आपको थोड़ी लेट मिल रही है तो फ्रेंट्स पिछली वाली जो वीडियो इसमें मैंने आपको बताया था कि रियलमी जो है रियलमी सीटू के लिए ट्राइल वर्जन वगेरा रिलीस करती रहती है और बहुत सारे उजर्स ने मेरे को कमेंट भी किया था कि भाई यहाँ पे ट्राइल वर्जन हमको मिल चुका है और बहुत सारे उजर्स बोल रहे थे कि भाई ट्राइल वर्जन जो फुल हो चुका है तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ बिना ट्राइल वर्जन के आपको अपने डिवाइस में Android 10 की अपडेट यानि C.57 की अपडेट किस तरह से जो इंस्टाल करने है किस तरह से उसका यूज़ करना है तो फ्रेंट्स वीडियो को जो एंड तक जरूर देखना और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसी लगे तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं तो friends, यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं, मैं यूज़ कर रहा हूँ Realme C2 device, एक बार मैं आपको device की settings open करके दिखा देता हूँ, तो देख सकते हैं, settings हमारी open हो चुकिये, मैं इसे यहाँ से थोड़ा सा scroll down कर लेता हूँ, और अब मैं आपको यहाँ से जो software update जो चेक करवा द तो Realme ने क्या कुछ मेरे को response दिया, update को लेकर वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ, तो चली मैं आपको directly अपने WhatsApp पे लेकर चलता हूँ, और वहां से update को लेकर जितने भी information आईए, वो सारी मैं आपको चेक करवा देता हूँ, तो friends, यहाँ पर मैं भी जो अपने second device में आ पला हूँ, तो यहाँ पर सबसे पहले friends देख सकते हैं, मैंने इनको hello hi वगेरा किया, उसके बाद में थोड़ा सा introduction दिया, उसके बाद में नीचे देख सकते हैं, मैंने इंसे पूचा, I want to know about Realme C2 Android 10 update, तो इन्होंने बताया, I will surely assist you for the same, तो मैंने इनको ok किया, इसके बाद म नीचे देख सकते हैं, इनकी website आचुकी है, for the list of Realme service centers, तो यहाँ पी यह जो इनकी website है, इसकी link में आपको description में डाल दूँगा, यहाँ से आप जो अपना area वगेरा select कर सकते हैं, और वहाँ से जो check कर सकते हैं, कि आपके area में जो realme का nearest service center कहां पे पड़ेगा, वो आप यहा Android 10 update on your device, the service engineer will update the device to Android 10, तो उसके बाद में मैंने इनको यहाँ से जो ok कर दिया है, तो यहाँ पे friends, Realme ने जो clear कर दिया है, कि आपको जो realme के nearest service center पे जाना है, और वहाँ पे service engineer है, वो आपके device को जो Android 10 में अपडेट करके देंगे, और मैं आपको बता दूँ friends, यह जो service है, एकदम free of post है, यानि अगर आप अपने device Realme C2 को जो software update करवाते हैं, Android 9 से Android 10 में करवाते हैं, तो इसका कोई भी charge आपको देना नहीं पड़ेगा, यह एकदम free of post रहेगा, और इसे के साथ में friends, मैंने website के link description में डाल दी, आप directly वहाँ से जा सकते है, Realme के website पे, तो friends, आप वह इसका software जो change कर देंगे, तो friends, इसे के साथ में बता दो, गर आप अपने device की software update करवाते हैं, यानि आप अपने device को flash करवाते हैं, तो friends, आपका जो device उसका data वगएरा, जो crazy होने के पूरे chances रहेंगे, तो ऐसे में अगर आप अपने device को update करवाते हैं, तो friends, पहले आप जो ना भी data वगेरा है उसको आप जो copy कर सकते हैं अपने किसी दूसरे device में या फिर अपने memory card वगेरा में तो friends यही कुछ information में आज की वीडियो में आप सभी के लिए जो लेके आया था